Extramaritalaffair is one of the biggest problem जो आज के टाइम पीरियड में हमारी सोसाइटी में अराइज हो रही है। समटाइम्स इसमें हम इंटेंशनली जाते हैं, समटाइम्स हम बिना जाने हुए इस रिश्ते में चले जाते हैं, समटाइम्स हम जाना चाहते हैं कि यार ठीक है अब इसमें मैं जाऊं कैसे। समटाइम्स ऐसा होता है कि हम पहुंच जाते हैं एक रिश्ते में और उसके बाद हमें रियलाइज़ होता है कि नहीं यार I am not doing good, मैं अच्छा नहीं कर रही हूँ, मैं अच्छा नहीं कर रहा हूँ, और हम ये रियलाइज़ करते हैं कि नहीं यार हमें वापस आने की ज़रूरत है, हम इस रिश्ते को कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं, मुझे नहीं कंटिन्यू करना है। एंड उसके बाद भी हमें वापस आने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि हमने एक रिश्ता डेवलप कर लिया है। तो ऐसा हम क्या कर सकते हैं कि extramaritalaffair से हम बाहर निकल सकें? इसके लिए हमारे पास क्या टेक्निक्स है, क्या हम कर सकते हैं, आज की वीडियो में इसी बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने पहली बार इस चैनल पे विजिट किया है तो एक बार ज़रूर देखिए कि ये चैनल आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया, आईडी आपको दिख रही है, इस आईडी पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ मैं डेली लाइव आता हूँ तो आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो और आपके जो भी क्वेश्चन हैं हमारे साथ शेयर कर सकते हो। अगर आपको पर्सनली मेरे से वन टू वन बात करनी है तो ये नंबर दिख रहा है, इस पर मैसेज करके आप अपना स्लॉट बुक कर सकते हो। ये पेड है, ये फ्री नहीं है, तो प्लीज़ इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। तो देखो यार, मैं डेली बेस पे बहुत सारे लोगों से बातचीत करता हूँ, चाहे वो लाइव हो सकता है, one two one private bookings होती हैं। तो जहाँ पर मैं बात करता हूँ लोगों से, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक्स्ट्रा मैरिटल रिश्ते में जाने के बाद ना उससे वापस नहीं आना चाहते। वो चाहते हैं इसमें बताओ कि इसमें हम अच्छे से कैसे रहें, इसमें बताओ सामने वाले इंसान के अंदर हम अपना इंटरेस्ट कैसे डेवलप कर सकें, इसमें बताओ कि उस लड़की को हम कैसे करें कि वो मेरी तरफ आए, हम उस इंसान को कैसे इंप्रेस कर सकते हैं, इस बारे में पूछते हैं। और कुछ लोग होते हैं जिनको जेन्युइनली ये फील होता है कि यार मुझे निकलने की ज़रूरत है और मुझे क्या करना चाहिए सर ये बताओ। तो अगर आप extramaritalaffair से निकलना चाहते हो ना, तो सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है, talk clearly, apologise them and stop the communication. सबसे पहली चीज़ आपको क्लियरली सामने वाले इंसान से बात करनी है कि आप क्या फील कर रहे हो, क्या चीज़ें आपके लाइफ में चल रही हैं, क्या चीज़ें आपने कंसर्न किया है, और माफ़ी मांगो सामने वाले इंसान से कि यस यार मैंने तुम्हारी ज़िंदगी का भी छः महीने, एक साल, दो साल वेस्ट किया है, बर्बाद किया है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। और क्लियरली बताओ कि मैं ऐसा फील कर रहा हूँ, मेरी फैमिली, मेरी चीज़ें सब कुछ ख़राब हो सकती हैं, हम दोनों की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो सकती हैं। तो रुकते हैं इस चीज़ में, इस चीज़ में ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाते हैं। और जब एपोलाइज कर लो, आप सामने वाले इंसान को बता दो, तो कम्युनिकेशन बंद करना है, क्योंकि कम्युनिकेशन ही एक ऐसा जरिया है ना जिससे कहीं ना कहीं आपके एक्स्ट्रा मैरिटल स्टार्ट हुए थे। मैक्सिमम टाइम पर एक्स्ट्रा मैरिटल ऐसे ही स्टार्ट होते हैं कि we just started as a talking partner, कि कोई मिल जाए जिसके साथ मैं शेयर कर सकूं, अपनी बातें रख सकूं, और वो बातें कब इस लेवल पर हो गई कि वो रिश्ते में बदल गया, वो सेक्सुअल फिजिकल relationship में बदल गया, हम समझ ही नहीं पाते। और आफ्टर ए टाइम में गिल्ट होता है कि नहीं यार नहीं करना है। तो ये चीज़ आप कर सकते हो कि क्लैरिफाई करो, माफ़ी मांगो और कम्युनिकेशन बंद करो। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है ना कि अपने पार्टनर से बात करनी है। अब अपने पार्टनर से किस बारे में बात करनी है कि मेरा किसी के साथ अफेयर है? नो, क्योंकि आपने किसी और के साथ अफेयर किया है, आप लेडी हैं, आप मैन हैं, आपने किसी के साथ अफेयर किया है तो कुछ ना कुछ आपको अपने पार्टनर के साथ प्रॉब्लम रही होगी कि मेरा पार्टनर टाइम नहीं दे रहा है, केयर नहीं कर रहा है, सेक्सुअल कंपेटिबिलिटी नहीं बन पा रही है, इमोशनली हम कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, फिजिकली हम कंपेटेबल नहीं दिख रहे हैं, कुछ चीज़ें होंगी ना इशू। तो उस टॉपिक पर अपने पार्टनर से बात करो कि मुझे ये चीज़ कमी लग रही है हमारे relationship में, हम ये कर लेना, हमारा रिश्ता बहुत अच्छा हो सकता है। हम आ, जब सेक्सुअली relationship में जाते हैं हम ये नहीं करते हैं, हम इस तरह से नहीं करते हैं, मुझे ऐसा फील होता है, मुझे ऐसा लगता है, वैसा लगता है, बताना ज़रूरी है। मुझे ऐसा लगता है कि आप थोड़ा सा केयर नहीं कर रहे हो, थोड़ा सा फैमिली लाइफ को इग्नोर कर रहे हो, प्लीज़ इस चीज़ पे काम करो। सामने वाले इंसान को बोला जा सकता है कि यार ठीक करो, ढंग से काम करो, चीज़ों में ये ये चीज़ मुझे प्रॉब्लम लग रही है। तो जो भी इशूज हम बोल रहे हैं अपने आप से, जिसके बेस पर हम भाग रहे हैं बाहर कि ये चीज़ कोई और सॉर्ट करके देगा, उस टॉपिक पर कहीं ना कहीं एक दूसरे से बात करने की ज़रूरत है कि हम दोनों एक दूसरे से बात करें कि यार ये चीज़ की कमी है, इसको कैसे ठीक करें, इसको कैसे मिल करके हम दोनों समझ सकते हैं और ठीक कर सकते हैं। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है। और मैक्सिमम टाइम पे लोगों के लिए क्या होता है ना कि अपने घर में चीज़ों को ठीक करने के बजाय उन्हें बाहर कोई सस्ता सा ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है यार क्या करना है यार, ठीक नहीं हो रहा है, किसी और के साथ प्यार कर लेते हैं। बट प्रॉब्लम इज दैट कि वो रिश्ता आपके साथ कुछ महीनों कुछ सालों का हो जाएगा, बहुत शॉर्ट टर्म होगा, जिसकी गेन के लिए आप एक लॉन्ग टर्म अपना रिश्ता, अपनी ज़िंदगी, अपनी खुशहाली, अपनी खूबसूरती सब छोड़ने को रेडी होंगे, जिसके लिए आगे चल करके आपको पछताना ही पड़ेगा। तीसरी चीज़ आप ये कर सकते हो, थिंक अबाउट योर फैमिली. अपनी फैमिली के बारे में सोचो यार कि आपकी एक खूबसूरत सी फैमिली है, आपके दो बच्चे हैं, उनकी ज़िंदगी है, वो आपके साथ कनेक्टेड है, वो आपको इज्जत दे रहे हैं, वो आपको रिस्पेक्ट दे रहे हैं, मेरे फादर हैं, मेरी मदर है। जिस दिन उन्हें इस बारे में पता चला कि मेरी मदर तो जा रही है किसी के साथ और फिजिकल relationship बना रही है, मेरी मम्मी का तो किसी के साथ अफेयर चल रहा है, मेरे पापा किसी और लड़की की तरफ जा रहे हैं, मेरी मम्मी को धोखा दे रहे हैं, उनका आपको लेकर के परसेप्शन क्या होगा? कभी सोचा है मेरे बच्चे को अगर पता चला कि मैं ये कर रहा हूं, वो क्या सोचेंगे? मेरी वाइफ को पता चला हमारे घर में क्या होने वाला है, मेरी हस, मेरे हस्बैंड को पता चला कितने लेवल पे क्लैश होगा, हमारी ज़िंदगियां तबाह हो सकती हैं। तो जब आप एक बार एक्नॉलेज करोगे कि आपकी फैमिली की कंडीशन क्या हो जाएगी, आपका सिचुएशन क्या हो जाएगा इस तरह की चीज़ें करने से, तो आप चीज़ों को बेहतर तरीके से हैंडल कर पाओगे, आपको वहाँ से निकलने में आसानी होगी। चौथी चीज़ है, इस बारे में सोचिए कि अगर ये चीज़ पब्लिक हुई तो उससे आपकी ज़िंदगी किस लेवल पे डिस्ट्रॉय होगी।
आपका सबसे पहली चीज़ फैमिली लाइफ, आपके पार्टनर का आपके साथ कनेक्शन, उसकी फीलिंग्स, उसके इमोशन, उसका रिस्पेक्ट, उसकी सब कुछ खो दोगे आप। हो सकता है आप उस रिश्ते से भी हाथ धो बैठो। आपके बच्चे, उनके सुपर हीरो हो आप, आप उनकी मॉडल हो, वो आपको देख करके बड़े हो रहे हैं और आपको इस तरह से देखेंगे उनके मन में क्या गुजरेगी। आपकी फैमिली में आपकी इज्जत, आपकी सोसाइटी में आपकी इज्जत, आपकी वैल्यू, सोसाइटी में लोगों का आपको देखने का नज़रिया, सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा। जस्ट बिकॉज ऑफ व्हाट? कुछ टाइम के लिए वो इंटेंशनली आने वाला थोड़ा सा सेटिस्फैक्शन, उसके लिए हम अपनी पूरी लॉन्ग टर्म ज़िंदगी को बर्बाद करने को रेडी होते हैं। एंड पांचवी चीज़ आपको ये करनी है कि जब आपको चीज़ें समझ में आ जाए ना, आप रियलाइज कर लो, तो मूव ऑन पे फोकस करो कि आगे बढ़ते हैं, हो गया। एंड अगर आपको आगे बढ़ने में लगता है कि यार नहीं, थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही है, समझ नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप मेरे से बात कर सकते हो। मैंने बहुत सारे लोगों से बात किया है डेली बेस पे, दो चार पाँच लोगों से मैं डेली बेस पे बात करता हूँ पेड कॉल पे। तो मेरे से बात कर सकते हो, आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको क्लियरली बता सकते हो और उसमें बेस्ट क्या हो सकता है मैं आपको बहुत अच्छे से सजेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने हज़ारों लोगों से बात किया है, हज़ारों लोगों के रिश्ते बनाए हैं, हज़ारों लोगों की डूबते हुए रिश्ते को सपोर्ट किया है। तो आपका रिश्ता भी बच सकता है, आपका रिश्ता भी बेहतर हो सकता है। तो अगर आपको लगता है कि you need, uh, a professional help, तो डेफिनेटली आप इस नंबर पे मैसेज करके अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं और इससे आपके रिश्ते बच सकते हैं, आपकी ज़िंदगी खूबसूरत हो सकती है। ओके, तो अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिली हो तो डेफिनेटली लोगों तक पहुँचा-, पहुँचाइए, उनकी हेल्प कीजिए, उनको और अपनी ज़िंदगी को इवॉल्व करने की, बेहतर करने के लिए सजेस्ट कीजिए कि ऐसे वीडियोस ऐसे लोगों को सुने जो उनकी ज़िंदगी में पॉजिटिव इम्पैक्ट डालते हैं, ना कि ऐसे लोगों से जो निगेटिव ही बोलते हैं। समझ रहे हैं? तो वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए हैं तो ज़रूर देखिए कि कितना इंपॉर्टेंट है चैनल। इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है कर लीजिए, पर्सनली बात करनी है नंबर आपको पता ही है कि क्या करना है। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। अगर आपका कोई सजेशन हो या आप किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो डेफिनेटली हमें ज़रूर बताइए। बाय।